नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आपको hudhud pakshi के बारे में बताने जा रहा हूँ। hudhud एक ऐसा चमत्कारी तांत्रिक पक्षी है जिसके बारे में अनेकों रहस्य हैं जो मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही साथ मैं आपको इस hudhud pakshi के द्वारा अदृश्य होने की शक्ति के बारे में बताऊंगा तथा वशीकरण शक्ति के बारे में बताऊंगा। साथ ही साथ दोस्तों, इस रहस्यमय पक्षी से जुड़े अनेकों रहस्यों के बारे में आपके समक्ष तथ्यों को भी रखूंगा और इससे जुड़ी अद्भुत जानकारी दूंगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मैं इस रहस्यमयी hudhud pakshi के बारे में आपको चमत्कारी तिलिस्मी जानकारी दूं तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा। मित्रों, हमारे संसार में अनेकों प्रकार के जीव जंतु का निवास है, किंतु दोस्तों हर एक जीव के पास अनोखी शक्ति होती है जिसके बल कर जिसके बल पर वह पक्षी अपना अपना जीवन यापन करता है। मित्रों, मैं आपको अपनी इस वीडियो में इस पक्षी के द्वारा अदृश्य होने की शक्ति बताऊंगा, साथ ही साथ इस hudhud pakshi के द्वारा वशीकरण करने की शक्ति के बारे में बताऊंगा तथा इससे जुड़े रहस्यों के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए तथा हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिए सही प्रकार से, ताकि हमें भी हौसला मिले आपकी वीडियो लाइक करने से। दोस्तों, बहुत दिनों से मैं अपने चैनल पर वीडियो लेट डालता हूं, यानी कि एक दो दिन के बाद या सात दिन के बाद या दस दिन के बाद वीडियो डालता हूं। क्योंकि दोस्तों मैं वीडियो लेट इसलिए डालता हूं अपने यूट्यूब पर क्योंकि मित्रों मेरे पास समय की कमी होती है, काम बहुत होता है। इसलिए दोस्तों मैं रहस्यमय जानकारी खोजता रहता हूं और जो रहस्यमय जानकारी पसंद आती है उसी के बारे में खोज जांच पड़ताल करके मैं आपके समक्ष लाता हूं। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है, अगर आप अद्भुत जानकारी चाहते हो hudhud pakshi के बारे में तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक अंत तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। तो दोस्तों अगर आप अदृश्य होने की शक्ति पाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा कि दोस्तों अमावस के दिन, जी हाँ दोस्तों, अमावस के दिन सुबह सुबह चार बजे आपको इस पक्षी से, जी हाँ दोस्तों, सात पंख प्राप्त करने हैं। कितने? सात पंख प्राप्त करने हैं। और इन सातों पंखों को प्राप्त करने के पश्चात आपको क्या करना है कि आप इन पंखों को जो है मित्रों एक काले कपड़े में बांध करके, ठीक है, और ये सारी की सारी चीजें अमावस में ही करनी है। और फिर इसके बाद दोस्तों आपको इसको जो है शाम के टाइम जला लेना है। जलाने के बाद दोस्तों, जलाने के बाद मित्रों इसमें आपको थोड़ा सा, जी हाँ दोस्तों, इसमें थोड़ा सा आपको जो है गेंदे का रस मिला करके इसका तिलक लगाना है माथे पे। लगाने मात्र से आप गायब हो जाएंगे।
और इसको इसको आप वशीकरण के रूप में प्रयोग कैसे करते हैं वो भी मैं बता देता हूँ इस hudhud pakshi के द्वारा। दोस्तों वशीकरण करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि दोस्तों आपको इस पक्षी को खोजना होगा। यह पक्षी जहाँ पर अपना चोंच मार करके जो भी कीड़े मकोड़े निकालता है, तो दोस्तों आपको वहाँ की मिट्टी उठा लेनी, जहाँ जहाँ पर ये पक्षी मंडरा रहा है उस वो वह मिट्टी उठा लेनी है। यानी कि जहाँ पर यह hudhud pakshi जो है चोंच मार करके अपना भोजन निकालता है, तो दोस्तों इसका निशान होता है और मिट्टी में ये अपना चोंच मारता रहता है, तो दोस्तों इसके निशान पड़ जाते हैं और इसका अवशेष मिट्टी में आ जाता है। तो आपको आपको वह मिट्टी उठा लेना है। मिठाने आपको वह मिट्टी उठाने के बाद मित्रों आपको जो है उस मिट्टी को उठाने के बाद दोस्तों आपको जो है रविवार के दिन यह मिट्टी आपको प्राप्त करनी है, वो भी कितने बजे, दोपहर में। और आपको फिर दोस्तों दोपहर में ही इस, जैसे आपने दोपहर में बारह बजे मिट्टी उठाई है इसकी, और आपको फिर दोस्तों और एक बजे से पहले पहले यानी कि बारह बजे से एक बजे के बीच में इस मिट्टी को किसी के सर में डालना है। डालने मात्र से वह व्यक्ति वशीभूत हो जाएगा। दोस्तों इस पक्षी से जुड़ी अनेकों रहस्यमय जानकारियां हैं। तो दोस्तों मेरे पास समय बहुत कम है, इसलिए मैं सारी जानकारी नहीं दे पाऊंगा। इस पक्षी से जुड़े रहस्यों के बारे में मैं आपको आने वाली अगली वीडियो में बताऊंगा और जो वीडियो पार्ट टू बनेगी तो दोस्तों इस hudhud pakshi के बारे में और भी रहस्यमयी चमत्कारी जानकारी दूंगा। वीडियो पार्ट टू का जरूर इंतजार करिएगा और बहुत जल्द आने वाली है। तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं hudhud pakshi के बारे में और जानकारी दूं, क्योंकि दोस्तों मैं अगला पार्ट लेकर आने वाला हूं hudhud pakshi से जुड़े अनेकों रहस्यों के बारे में, इससे जुड़ी जो भी जो भी तथ्य हैं, जो भी मान्यताएं, जो भी रहस्यमय चमत्कारी शक्तियों की जानकारी है, वो सारी जानकारी मैं दूंगा अपने वीडियो पार्ट टू में, यानी वीडियो भाग दो में आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि भाग दो का इंतजार करें, यह भाग हमारा पहला है। धन्यवाद।